हेलो फ्रेंड, वेलकम अगेन, आज के वीडियो में हम दखेंगे आपरेटर ओबर्लोडिंग के बारे में, तो चलिए स्टाइट करते हैं, मतलब, आपरेटर ओबर्लोडिंग पालिमार्फिज्म का एक प्रकार है, जिसकी सहायता से किसी आपरेटर के मीनिंग को पुना परिभासित कर सकते हैं, ठीक है, अब आपरेटर आपको पता है, है ना, C++ में सेंबल्स होते हैं, जो की एक या एक से अधिक आपरेटर के बीच निस्चित आपरेशन परफाम करते हैं, जैसे mathematical आपरेशन हो गया, है ना, logical आपरेशन हो गया, है ना, जैसे आपका plus, minus, है ना, ये दो या दो से अध ठीक, आपरेट के 20, गर्ती عापरेशन, तार्गीक आपरेशन, परफाम कराते हैं, ठीक है, ठीक है, तो उन आपरेटर के meaning को, है ना, basic meaning को हम क्या कर सकते हैं, परिवर्तित कर सकते हैं, मतलब पुना define, पुना परिवाशित कर सकते हैं, ठीक है, जैसे example के लिए Mallow, प्लस काम है तो यहां पर हम जो जोड़ने का काम है ठीक है उसको हम परिवर्तित कर सकते हैं चेंज कर सकते हैं मतलब उसके जो बेसिक काम है उसके अलावा हम उसको और कहना चाहिए परिवासित कर सकते हैं जिसको हम आपरेटर ओबर लोडिंग करते हैं ठीक है तो कोई भी आपरेट एक्स्ट्रा काम हम वहाँ पर करा सकते हैं आपरेटर ओवर्लोडिंग के माद्ध हम से ठीक है अब सी प्लस प्लस में कुछ ऐसे आपरेटर भी होते हैं जिसको कहना चाहिए ओवर्लोड नहीं कर सकते ठीक है जैसे नीचे में दिया है आपका क्लास मेंबर एक्सेस आपरेटर मतलब डाट और एस्ट्री का आपरेटर ठीक है यह क्लास मेंबर एक्सेस आपरेटर होते हैं बाद इसको prezolution operator ठीक है। ऊसके बाद conditional operator, question mark और colon वाला symbol और size of operator ठीक है, इसको हम उभालोड नहीं कर सकते हैं। इसके mean, यह को हम change नहीं कर सकते हैं। पर्वासित techno fall and change नहीं कर सकते हैं стीक है mandated लरगों, आगे देखते हैं। syntax देख लेते हैं इसका operator overloading का return type उसके बाद class name इसको resolution operator उसके बाद operator आपका keyword होता है C++ में और जो op लिखा है वहाँ पर हम use करते हैं symbol ठीक है कैसा symbol उस operator का symbol जिसको हमको overload करना है ठीक है उसके बाद कोश्टक में आप argument भी दे सकते हैं ठीक है इसके बाद opening brace और उसका body रहता है function का body और closing brace ठीक है तो clear है return type class name इसको resolution operator ठीक है operator जो keyword होता है पहले से ठीक है C++ में उसके बाद op op मतलब symbol हम उस operator का symbol जिसको अपरेट करना है ठीक है वह symbol यहाँ पर हम लिखते हैं ठीक है उसके बाद कोश्टक में परामिटर या फिर argument जो देना चाहते हैं ठीक है और यह यहाँ पर function body रहता है ठीक है तो यह है operator overloading का syntax उसके बाद यह जो आपका operator function है ठीक है उसको भी call करना पड़ता है आपका main function में ठीक है तो उसका syntax यहाँ है उसको भी देख लेते हैं तो यहाँ पर operator दो प्रगार कहोते हैं unary operator मतलब केवल एक ही operator पर जो operation परफाम करते हैं उसको unary operator कहते हैं ठीक है उसका syntax आप देख सकते हैं यहाँ पर op लब symbol है जिसको operate करना चाहते है और x कहना चाहिए आपरेंड है उसके बाद x आपरेंड और op आपरेंड ठीक है एक्जामपल जैसे a minus मैनस क्या है आपका operator है आपरेंड है और a और minus minus ठीक है उसके बाद दूसरा आपका binary operator होता है जोकि एक से अधिक operator के बीच operation परफाम करते हैं उसके लिए तो x, o, p, y ठीक है एक्जामपल में आप देख सकते हैं यहाँ पर a plus b ठीक है तो यह आपका binary operator का syntax है ठीक है चलिए प्रोग्राम के माध्ध हम से इसको हम execute करा के देखते हैं ठीक है वो clear हो जाएगा चलिए उपर में मैं comment या पर documentation section में मैं लिख देता हूँ क्या चेज कर प्रोग्राम है उसको ठीक है प्रोग्राम फार यूनरी operator overloading ठीक है प्रोग्राम फार यूनरी operator यूनरी operator मतलब जो मैनस वाला operator होता है has include iostream.h तो बसेकंड हैडर फाइल has include कॉन्यो.h असलब हम यहां पर जो मैनस operator है ना उसको उबालोट कर रहे हैं यूनरी operator के रूप में है ना चलो लोग्रास का नेम test ओपनिंग ब्रेस और यहां पर प्राइवेट डेटा मेंबर हम ले लेते हैं तिन a,b,c करके integer type का data member है उसके बाद public member के रूप में हम यहां पर एक member function ले ले लेते हैं wide get data wide get data ठीक है और इसमें हम parameter लेते हैं जो कि integer type का होगा तीन parameter हम यूज करते हैं int int और int है तीनों integer type का है उसके बाद second member function show कराने के लिए यूज करते हैं उसके बाद अब यहां पर हम यूज करेंगे जो operator function है वो wide ठीक है operator operator हमको पूरा ऐसा लिखना पड़ेगा operator ठीक है उसके बाद उस symbol को लिखना पड़ेगा हमको इसके बाद जिसे minus ठीक है और यहां पर bracket ठीक है यहां पर हमको भी parameter use नहीं कर रहे हैं ठीक है यहां पर मैं लिख देता हूं unary operator ठीक है उसके लिए function है चलिए अब यह तो class है उसके अंदर में हम उसको define किये है अब बाहर में इसको हम declare किये थी अब बाहर में इसको हम define करेंगे जो member function हम use किये है wide test class का name इसको resolution operator get data और int x comma int y comma int z ठीक है जो member function हम get data लिए थे class के अंदर इसको हम define कर रहे है जहां पर चलिए अब आ में जो private data member है ठीक को use करते है आप और उसमें value assign कर देते हैं x का जो कि get data function से मिलेगा बी में value assign कर देते हैं y का और c में value assign कर देते हैं z का value ठीक है चलिए यह function define हो गया उसके बाद second function है सो ठीक है उसको भी डिफाइन करते हैं वाइड टेस्ट ठीक है आउट साइट डिफाइन कर रहे हैं हम ठीक है सो और इस फंक्शन के माध्याम से हम जो वैल्यू हम A और B और C को दिये हैं उसको प्रिंट कराएंगे C आउट की सायता से चलिए C आउट ठीक है A इक्वाइल टू ए इंट एल ठीक है उसी प्रिंट करा देते हैं C आउट की सायता से उसके बाद C को भी हम प्रिंट करा देते हैं दिस प्रिंट लग रहा करा देते हैं उसको ठीक है ये अब ये सो फंक्शन भी क्लोज हो गया यहाँ पे कंप्टिट हो गया अब बज़ गया आपका आपरेटर फंक्शन ठीक है उसको भी हम कि सो करा देते हैं वाइड टेस्ट इसको प्रिंट लूशन आपरेटर ठीक है अब इसको डिफाइन करते हैं मदला भाम इस जो मैनास अपरेटर है यूनरी अपरेटर है ना उसकी सहता से कोई नंबर है ना उसका जैसे आप पाजेटिव नंबर देते हैं तो उसको ये निगेटिव में कंवर्ट करेगा ये फंक्शन और निगेटिव नंबर को पाजेटिव नंबर में कंवर्ट ठीक है चले यह तीनों फंक्शन डेफाइन हो चुका ठीक आप चलते हैं में फंक्शन में प्रिभ्यास वाला आउट्पुट को स्क्रीन से क्लियर करता है उसके बाद अब यहां पर बनाएंगा अबजेक्ट क्लास नेम और उसके बाद अबजेक्ट नेम टी हम यहां पर रखते हैं अब टी वन की सहाता से जो हमारे मेंबर फंक्शन है सब को काल करते हैं टी वन डाट गेट डेटा और यहां पर यह पर यह पैरामिटर लेगा मतलब वैल्यू लेगा क्योंकि यह 10 दे देते हैं और माइनस 20 दे देते हैं गर उसके बाद 30 दे देते हैं ठीक है तो just meaning को change करेगा 10 को माइनस 10 कर देगा मानस 10 को प्लस 20 और 30 को मानस 30 करेगा ठीक है 100 को भी हम काल कर लेते हैं ठीक है अब हम काल करेंगे जो operator function उसको ठीक है यह देखे syntax में अब बताया था तो मानस 80 ठीक है यहाँ पर मैं लिख देता हूँ calling operator function ठीक है यहाँ पर हम operator function को call कर रहे है चले उसके बाद 100 को एक बार और call करना पड़ेगा ताकि हमको पता चले कि जो value दिये हैं उसमें change हुआ है कि नहीं हुआ है उसको ठीक है तो 100 को call करा दिये फिर से उसके बाद get ch built in function होता है उसके बाद closing brace आपका main function complete आपका program भी complete हो गया है तीन error है यहाँ पर यहाँ पर हम mistake कर दिये हैं है ना हमको x की value को a में assign करना था sorry a की value को a में assign करना था minus a की value को तो चले हम यहाँ पर change कर देते हैं यहाँ आपका आपरेटर का करना चाहिए वो variable नहीं है variable हम class में यूज़ के हैं a, b, c ठीक है तो उसको यहाँ पर हमको लिखना पड़ेगा ठीक है तो चलिए लिखते हैं यहाँ पर देखो error तिन error है और यह तीनों में error है आपरेटर function के अंदर उसको हमको solve करना पड़ेगा चले उसको ठीक करते हैं चले यहाँ पर रहेगा a ठीक है और यहाँ पिर रहेगा मैनस A ठीक है और नीचे में रहेगा B और मैनस B इसके बाद C इसके बाद मैनस C ठीक है आप यह ठीक है 0 error रन करा के देख लेते हैं यह देखिए आपका 10, मैनस 20, 30 ठीक है उसके बाद जब काल की हैं उसको तो मैनस 10, प्लस 20 और मैनस 30 ठीक है मतलब जो प्लस में है उसको मैनस में कनवर्ट किया है और मैनस में है उसको प्लस में कनवर्ट किया है ठीक है चलिए यहां पर कुछ लिख देते हैं ताकि हमको पता चल जाए है ना चलिए यहां पर हम लिख देते हैं क्या लिखेंगे बीफोर ओवरलोडिंग ठीक है मतलब ओवरलोडिंग से पहले जो हमारा डेटा वैल्यू था वो क्या था है ना और overloading के बाद value है वो क्या होगा ठीक है उसको हम यहाँ पर थोड़ा से लिख देते हैं ताकि पता चल जाए before overloading ठीक है मतलब overloading से पहले अगर हम show function को call करते हैं तो जो दिये थे parameter में value group में वो print होगा 10, minus 20, and 30 उसके बाद जब हम अब return function को call करेंगे उसके बाद फिर show को call करेंगे तब वहाँ पर overloaded जो value रहेगा वो हमको मिलेगा तो आप after overloading ठीक है अब यहाँ पर clear पादा चलेगा यह देखिए before overloading मतलब overloading से पहले क्या दिये थे हम 10 दिये थे minus 20 and 30 उसके बाद after overloading वो हो गया है ना minus 10 plus 20 and minus 30 ठीक है तो इस तरीके से चाहिए यह अपरेटर overloading काम करता है थोड़ा से space दे देते हैं ताकि इस first हमको दिखे है ना clearly दिखे एक बार फिर देख लो output को देखो before overloading 10 minus 20 30 उसके बाद after overloading minus 10 plus 20 minus 30 ठीक है ओके अगर यह वीडियो पसंद आया तो लाइक करो comment करो share करो और चैनल को subscribe करो थैंक यू